नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ सूजी के हलवा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। अभी नवरात्रि के टाइम इस सूजी के हलवा को आप बना सकती हैं, बच्चों को टिफ़िन में दे सकती हैं, घर आए मेहमानों को भी इस सूजी के हलवा को बनाकर खिला सकती हैं। कम से कम घी में बिल्कुल दानेदार और परफेक्ट sujikahalwa हम कैसे बनाएंगे, आइए देख लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई गैस पर चढ़ा दें। कढ़ाई गर्म हो जाए तब हम फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें एक कप बेसन डाल देंगे। बेसन का कच्चापन चला जाए और इसका रंग हल्का बदले तब तक हम इसे भूनेंगे। आप देख सकती हैं बेसन का रंग बदल चुका है, तो अब इसमें एक चम्मच घी डाल दें और इसे फिर से थोड़ी देर तक भून लें। बेसन अच्छे से भुन चुका है तो अब इसे कढ़ाई से निकाल लेना है। कढ़ाई को अच्छे से साफ कर ले और अब हम इसमें तीन कप सूजी डाल देंगे। ये बारीक दाना वाला सूजी है। गोल्डन ब्राउन होने तक सूजी को ड्राई रोस्ट करना है। लो फ्लेम में हम इसे भूनेंगे। आप देख सकती हैं सूजी अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डेढ़ चम्मच घी डाल देंगे। घी डालने के बाद इसे फिर से अच्छे से मिक्स करें और थोड़ी देर तक और भून लें। सूजी अच्छे से भुन चुका है तो अब हम इसमें पहले से भुना हुआ बेसन डाल देंगे। बेसन डाल देने के बाद फिर से इसे मिक्स करें और अब हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी मैंने दो कप यूज़ किया है, इसे भी मिला लें। चीनी को सूजी और बेसन के साथ मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें पानी डालेंगे। फ्लेम को लो रखना है। जिस कप का यूज़ मैंने सूजी, बेसन और चीनी के लिए किया था, सेम उसी कप से छह कप पानी का मैंने यूज़ किया है। पानी डालने के तुरंत बाद इसे चलाते रहें, इससे क्या सूजी में गुठलियां नहीं पड़ेंगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद मीडियम फ्लेम में हम इसे कुक करेंगे। बीच-बीच में इसे चलाते रहें ताकि ये नीचे लग ना जाए। सूजी पक जाए तब तक हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम में कुक करेंगे। सूजी हाफ डन हो चुका है तो अब इसमें हम Dry fruits डालेंगे। सबसे पहले मैंने इसमें काजू डाल दिया है। काजू डालने के बाद इसमें किशमिश और बादाम डाल देना है। आप अपने पसंदीदा कोई भी Dry fruits ले सकती हैं। Dry fruits डाल देने के बाद फिर से इसे मिक्स करें और अब हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। यहाँ मैंने चार इलायचियों का यूज़ किया है। इलायची पाउडर डाल देने के बाद फिर से इसे मिक्स कर लेना है। मैंने सूजी को बिल्कुल ड्राई कर लिया है। आप चाहें तो सूजी एक थिक कंसिस्टेंसी में रहे तभी गैस ऑफ कर सकती हैं। तैयार है हमारी आज की ये सिंपल दानेदार परफेक्ट sujikahalwa की रेसिपी। मैंने इस हलवा को बनाने के लिए सिर्फ पानी का यूज़ किया है। आप चाहें तो सिर्फ दूध डालकर या फिर दूध और पानी दोनों मिलाकर इस हलवा को बना सकती हैं। ध्यान रखना है ना ये ज़्यादा गीला हो और ना ही ये बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाए। बीच-बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे। सूजी पक जाए तब गैस ऑफ कर देना है। आपको मेरी आज की ये सिंपल सी रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं और वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो बस वीडियो देखकर चले ना जाएं, ऐसे ही इजी टू मेक और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। साथ ही अब आप मुझे व्हाट्सएप चैनल में भी फॉलो कर सकती हैं, तो फॉलो करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.